डॉक्टर बाबा साहिप आमबेड़कर ओपन युनिवर्सिटी वाला विद्यार्थि मित्रो अपने संचालन अधार्स्तम एवा अंदाज पत्रना पर्तर खर्च प्रयुक्तियों विशे अगावना लैक्छर मां चर्चा करी हती एनि आगर लई जेता आमपने खर्च प्रुथक करन विशे आजे थोड़ी चर्चा करीशू जनी समझ केड़्युवानों प्रहत्मा करीशू खर्च प्रुथक करण एटले जेना उद्देशों आपने पहला जोवा जोईए खर्च प्रुथक करण नी संकल्पना समझवी जे मा पहलो उद्देशे छे के खर्च प्रुथक करण नी संकल्पना आपने समझवी ખर्च પૃથકરણ પરત્વે વિવીત અભિગમોનું વાણન કરું ખर्च પૃથકરણ પધધતીઓ સમજાવી जेमा पद्धतियों न उल्लेक थर्षे, पुस्तकालाय अने महितिकेंद्रों मा खर्ज प्रुथक करणनी पद्धतियों ने बीनी योजित करवे। आयना उद्धेशों चे, ए उद्धेशों नी साथे आपड़े आजनो विशय चर्चामा लईशू, चेनी प्रस्थावना जोईए, तो पुस्तकालाय अने महितिकेंद्रों धीमे धीमे खर्ज अंगे सभान बनी रायाचे। पुस्तकालायो अने महितिकेंद्रों मा अंदाज पत्रिय दवानों अने नानाकिय भीडना आजना परियावरवन मा विवित सेवाओ चलाववा अने तेना उपलब्त विकल्पों मा समाविस्ट खर्चनों भिगतवार एहवाल लेवो यथार्त बनी चे। खर्च प्रुथक करण अभिगमों खुब लोकप्रिय बनी रहाचे। तेओ मात्र समाविस्ट खर्चना प्रुथक करण मा मदद करता न थे पड़ आवी पद्धत्यों नी असर कारत्ता लाब उपायोजना अने संभवित्तामा पर मदद करेचे। आएकम मा अपने ग्रंथालाए अने माहितिक एंद्रों मा खर्च प्रुथक करण अने तेमनी विनियो जित्ताना परत्वे विवीत अभिगमों नी चर्चा करीश। खर्च प्रुथक करण नो अर्थ समझ वों बोजर्वन जे। आपने जेरे खर्च प्रुथक करण है व्याद करीशे। थिще एनों अर्थ समझ ये तो खर्च प्रुथक करण ए पड़तरbecca अभियासनु पायागत साधन जे। ते अभ्यास नुँ प्राथमिक स्वरूप छे, जे खर्च अभ्यास ना अण्य बननात्मक अने प्रुथक करनात्मक पद्धतियोने पार पाडवामा मदत करेच। उप्रांत, खर्च प्रुथक करणों माथी बहार आवता डेटा हिसाबी पद्धतीमा अंदाज पत्र रचना औने कामगीरी मापन क्रिया विदियों माटे उप्योग माँ लई शकाई जे। अंदाज पत्र नी सघन औने प्रतिती जनक रजुवात नी समान्य रिते खर्च प्रुथक करण ना विवीत विकल्पोने आधारी थोई जे। पार पाडवा माटे जरूरी श्रमना समय मापन नो समावेश करज। खर्च प्रथक करण असंख्य विस्तुरोत संकल्पनिय औने क्रियात्मक सिध्धन्तोनो समावेश करज। आ पद्धती पुस्तकालाई औने माहितिक एंद्रोमा अत्यांत विनी योजित छे। पुस्तकालाई औने माहितिक एंद्रोमा आ पद्धतीनो उप्योग स्त्रोतोना अधारे कार्यक्षम उप्योग खास उद्धेशो सिध्ध करवामा तथा खर्च घटाडा तरख दोरी चेई शक्येश। अने ते कोई खास अंदाज पत्र अथवा अन्य स्त्रोत निग्रह माटे शू सिध्ध करी शकाई ते विशेक ख्यालपण आपिशक्येश। पुस्तकालय अने माहिती केंद्रो मा नीती विशेक नीणय आ नीणय ना खर्च अने परिणामो ना आधारे वधवा जोली। खर्च प्रुथक करण शरू करता पहला प्रुथक करणा अत्मक मालखु स्थापित करू जरूरी चे। मालखु समस्याना स्वरूपनी ओडख, प्रुथक करण माङटे स्विकार्य विकल्पोनी स्पष्ट ता, प्रुथक करण माङटे प्राथमीक अने धितीक श्रोतागणो नी ओडख, अने प्रुथक करण नी योग्यपद्धती नी पसंगीनो समावेश कर जे। असरकारक खर्ज प्रुथक्करण माटे खर्चाई रहेल प्रत्तिक एकम नी व्याख्या करवी जरूरी होई छे आ एकमोंने खर्च केंद्र अथवा खर्च एकम तरीखे निर्देश कराई छे खर्च प्रुथक्रण माँ समाविस्ट पगतिया जोई ये तो आरी इतना छे जे माँ प्रक्रिया नी परिमानत ता अने तेनी ओड़क एनी ओड़कापी प्रुथक्रण करवा माँ आउना प्रक्रिया ने एरी ते नाम आप पूजोई ये के जे समग्रप परिभ्रमन आपले विभाग प्रक्रिया भिसाप प्रक्रिया ताखला तरीके प्राप्ती प्रक्रिया वगेरे दर्म्यान ते खास प्रक्रिया नी अलग घटक पगतिया मा विभाजन करवू जरूरी हुए छे, प्रुथक करण करवा मा आवनार प्रक्रियानी ओडख बाद, तेने वधारे नहना एक कमो, अथवा घटको मा प्रुथक करण सरण करवा माटे विभाजित कराए छे, जयमा दाखला तरीके प्राप्ती प्रक्रियाने पसंद की ओडर आपको, खरी दी, निवेश, वगेर मा तेने विभाजित करी शकाए छे, प्रत्येक पगतिया माटे स्त्रोत जरूरी आतो नक्की करवी प्रत्येक घटक पगतिया माटे जरूरी स्त्रोत ओलक प्रुथक्करन हेतु माटे जरूरी छे 4 स्त्रोतों के जिवो सामान्यारीते मानवशक्ती, पुर्वठा, निरिक्षण, आने परियावरन साथे समलगना छे ए उप्रात जरूरी उपयोगी स्त्रोत सामान्यारीते साधन छे प्रत्तेक स्त्रोत विशिस्ट लाक्षणिकता ओ धरावे छे जेमनी प्रक्रियाना खर्च उपर असरो जोवा सम्भूण रित्य अभ्यास करवानी जरूर रहे छे। प्रक्रिया माटे समय अने कदनी ओड़क अने तेने खर्च साथे सांकलव। एपन एकली जरूरी बाबाच छे। प्रुथक करण हेठर्णी प्रक्रियाने जरूरी समय करवाना कारियनु कद तेना खर्च परत्वे सबंधित करवाना संदर्व माँ परिमानित करवू जरूरी जरूरी जे। खर्च प्रुथक करण अने विकल्पो तो एमा खर्च प्रुथक करण प्रक्रियामा समाविस्ट प्रवृत्तियोनी चकासनी जिने फक्त एकली चकासनी जिने पन करेला कारियनी वैकल्पिक पद्धतियोनों पन समाविस्ट करेचे। आ रिते व्यक्ति, कोई खास प्रक्रियामा थे उत्री आवे, लाभणी साची रिते मुलवनी करेज। खर्च प्रुथक करण अभी घमों विशेवाद करिये तो खर्च प्रुथक करण ना अभी घमों मा खर्च प्रुथक करणी प्रक्रियामा उप्योग मा लेवामा असंख्य विवीत परंदु सबंधित शब्दों के संकल्प नावं छे जे ओ वास्तवी करिते प्रुथक करण विवीत अभी गमों छे, खर्च प्रुथक करण ना अगत्य ना अभी गमों समझ ये तो जे आप्रमाने छे, पहलो छे येमा खर्च, असर कारतता, बीजो छे खर्च लाग, त्रीजु छे खर्च उपियोगीता, अने चोथो छे, खर्च संभवित्ताना लाक्षनीकता, चोथो छे, खर्च, खर्च संभवित्ताना लाक्षनीकता ओजो ये, तो जे आप मुझेब छे, पहलो छे, खर्च असर कारक्ता प्रुथक करण, खर्च असर कारक्ता प्रुथक करण, अमुक लक्षो अथवा, परिणाम सिद्ध करवा, तेमना खर्च अने असरो ना सबंद मा, विकल्पों मा, अभ्यासनो निर्देश करेच, केंद्र अमुक लक्षो अथवा, लक्षो नी सिथी उपर, ध्यान केंद्रिक करेच, खर्च असर कारक्ता उकेल एछे, कि जे शक्के तेटला खर्च साथे, महत्तम, निर्गमन, पूरुपाडव, खर्च असर कारक्ता, सामान्य रिते, कार्यक्षम्ता, अभ्यास साथे, द दिविधा उद्पर्णा करेच, आब ये बच्चे पायागत तफावत छे, कि जे खर्च असर कारक्ता आये, निर्गमन, अभिस्थापित होईचे, जे रे खर्च कार्यक्षम्ता अनिवेश, अभिस्थापित होईचे, खर्च असर कारक्ता अभ्यास मां, खर्च नी आपे खर्च उकेल न होय, वीजी बाजुए खर्च कारेक्षमतानो धे निर्गमननो आपेली कक्षाए खर्चने लगुत्तम करवानो होय छे। खर्च असरका रखता अभिगमना विभीत फायदा ओ होय छे। तेमा सौथी अगत्यनी हकीका दे छे के तेने खर्च अने असरका रखता महितिक एंद्रोजेवी पद्धतियों मा सरड ताथी उपलक्त होय छे। ते अभ्यासने वधारे विस्तरूत सर्वग्राही बनावा माटे खास लक्ष माटे वैकल्पिक उकेलो द्यान माले छे। आम छे ता मुख्य गेरफायता पण छे। ए एवाज है के विकल्पोंने विभीत लक्षों अने उद्धेशों साथे सर्खावी शक्ता न थी। मुल्वी शक्ता न थी। बिजु जोए तो खर्च लाब। खर्च लाब प्रुथक करन। एटे के कोस्ट बेनिफिट एनालिसिस। खर्च लाब प्रुथक करन कल्याण अर्थशास्त्रियो ध्वारा उप्योग मा लेवा तो अगत्यन उपकरन छे। तेनाना की ये शब्दो बा। मपायल खर्च अने लाबना संदर्भमा विकल्पोना मुल्यांकननु निर्देश करेच। आरी तेदे सामाजिक खर्च अने खास योजनाना लाबनु मुल्यांकन करवानो प्रहत्न करेच। अने योजना साथे आगल बदहू के नहीं ते नक्की करवामा मदद करेच। खर्च लाब प्रुथक करण खर्चनु मुल्यांग अने प्रत्येक विकल्पना लाबनु मापन करवा प्रहत्न करेच। विकल्प के जे सौथी वधारे महतम खर्च लाप पूरो पाड़े छे ते आवश्यक्रिते सौथी वधारे खर्च असरकारक उकेल न होई आर्थिक लापने बडले सामाजीक लाप उपर वधारे बारवे छे जेरे खर्चनी वात आपने करता हो ये ने त्यारे आपने मोटे भागे नाणा की लाप परज वधारे ध्यान केंद्रित करता हुए छे परन्तु पुस्तकालाई एक एवी प्रवृत्ती छे, के जेमा खर्च लाव के आवक लाव तरफ अधारे ध्यान केंद्रित करवानी जरू नती सामाजी खलाव केटलो थाई छे, आपणी पुस्तकालाई प्रवृत्ती हो थी समाज ने केटलो एनो बेनिफिट मले छे, के समाज केटलो लाव उठावी शके छे, ए पर अपड़े भार मुको खुब जरूरी छे खर्च लाव प्रुथक करण लांबा घालानी नेने प्रक्रिया माटे आवश्यक साधन छे काणके ते सामान अने सेवाओना उत्पादन नी तातकालिक खर्च प्रुथक करण ना लाव जोईए खर्च प्रुथक करण ना लाव पहलो खात्री करवी के कोई खास विकल्पने तेना खर्चाओ थी वत्ता लाव हो छे केम बिजू विवीत उद्देशो साथे विकल्पना जूथने ओडखनू के जेने सौथी नी चूखर्च लाव प्रमान छे अने त्री जू विवीत कार्यकरम क्षेत्रो जेवाके शिक्षन, स्वास्थ, सुरक्षा वगेरे वच्चे विकल्पना जूथनी निश्चित्ता जेने समग्र समाजना कल्यान माटे रोकाणना एकंदर प्रुथक करण माटे उच्छामा उच्छू खर्च लाव प्रमान हो आप अध्धती नो एक मात्र गहर फायतो जोई ये तो ये छे के आर्थिक वाबतों मा खर्च अने लाभनू मापन करू मुश्केल छे व्यक्ती महीती एकंदर करवा माटे मुश्केली नो सामनो करे छे औने परिणाम हम्मेशा चोक्साइपोन न होए खर्च उप्योगीता प्रुथक करण हवे आपने जे चर्चा करीशू ते आपनो टोपिक छे के खर्च उप्योगीता प्रुथक करण कोस्ट युडिलीटी अनालिसिस खर्च उप्योगीता प्रुथक करण विकलपोना सबन्द मा खर्च औने तेमाथी उत्पन न थती अंदाजित उप्योगीता नो निर्देश करे छे जारे खर्च असर कारक औने खर्च लाब प्रुथक करण ने नीणाई प्रक्रिया माटे संख्यात्मक माहिती ना उप्योगनी जरूर पड़े छे त्यारे खर्च उप्योगीता अभिगम हेतू माटे गुणात्मक अने संख्यात्मक माहितीना विस्तुरूत क्षेत्र नो उप्योग करेचे खर्च उप्योगीता एक योग्य साधन छे जे मा आत्मलक्षी मुल्यांकन कराईचे एमा उदाहरण जो ये के खास ग्रंथालाई सेवाना शक्य परिणामनू मुल्यांकर आभिगमनो सुख्ष्म लाब एचे के ते संख्यात्मक माहिती उपर कड़काई पूनारीते आधारित ना थी संबोण माहिती साथे ना परिणामो उत्पन्न करवा शक्य छे अने अचोकस्तानी समश्याने पार पाडवानू बन शक्य बने छे आम छेता आ अभिगमनो गेरफाईदो ए छे के मूटा भागनू मुल्यांकन आत्मलक्षी प्रुथक करण पर आधारी थोय छे कोई पण माप्रदन क्रियापद्धती पर नहीं ते कारण थी चोकसाई पूर्ण परिणामो उत्पन्न करवा मुश्किल छे बिवित मुल्यांकन खारू पासे माहितीना समान जुथ माटे बिवित परिणामो होई छे त्यार बाद अपणे तेनों अगावनों मुद्धों जो ये तो खर्च संभवित्ता पूरूथक करण तेनी थोड़ी चर्जा करी लई है खर्च संभवित्ता पूरूथक करण एटले के कोस्ट फैसिबिलिटी आनालूसिस खर्च संभवित्ता पद्धती विकल्पोनी खर्च नू अंदाज खाडवानों अभिकम छे ए हित्तु थी के तेउनी घंडना करवी के केम तेनी खात्री करवा माटे जो कोई विकल्पनों खर्च अंदाज पत्र के अन्यस्त्रोत ती वद्हे छे तो पछीते विकल्प विशेश पृथक करण माटे विचार आतो नधी जारे खर्च लाब खर्च असर कारकता अने खर्च उपयोगीता जेवा अभिघमों खर्च अने विकल्पोना परिणाम बन्ने न विचार करेशे त्यारे खर्च संभवित्ता अभिघम प्रुथक करन येतु माटे मात्रों खर्च परिबणनों विचार करेशे खर्च सम्भवित्ता अभ्यास एक खर्च प्रुथक करणनों मर्यादित स्वरुप छे जे विकल्पनों खर्च उपलब्धिस्त रोतों नी मर्यादा माँ छे ए मरियादा छे के नहीं, तेनी खात्री मात्र करेशे, आने कया विकल्पो पसंद करवा ना छे, ते निश्चित करदो न थी हवे अपने खर्ज प्रुथक करण नी जरे वाद करी देया छे, त्यारे खर्ज प्रुथक करण मा कया कया पद्धतियों समाविश्चे अथ्वा तो कई-कई पद्धति नो तेमा उप्योग करवा मा आवेशे, तो आपने खर्ज प्रुथक करण नी पद्धतियों एटले के मैं थड़ सोब कोस्ट एनालिसिस नी थोड़ी चर्चा करिए, खर्ज प्रुथक करण मा आपेली प्रक्रिया ना मार्ग नी आसपास, प नी वेश नो पड़तर खर्च, आ तब के विवीत नी वेश ना जक्ता दाखला तरीके श्रम सामगरी वगेरे प्रक्रिया पाड़ पाड़वा जरूरी होई छे, तेमने ओड़खी कराई छे, औने तेमना खर्च ने स्थापित कराई छे, श्रमनो खर्च ए मुश्केल काम अने ते सामान्य रिते योग्य श्रम खर्च ना दरेक खर्चायल श्रम समय ना अधारे कराई छे, श्रमनो खर्च के विरिते आपड़े काड़ी शकाई, बड़ श्रमनो को यह मुल्यांकर ना थी के जैनो आपड़े खर्च काड़ी शकाई, पड़ ए श्रम तेने केटला स समय दर्मियान आपयों चे इथ आतरे उट्यावि चिस्वीक रम अमु पाद handicrobiरली सब्धार के शें Elect्या मां पड़तर के जहमा उत्पादननु वास्तविक कार्य हाद धराईज। आत अबके खर्च सुचकांको निवेश खर्च माहितीना अधरे तैयार कराईज। अने तेवो प्रक्रियानी कामगीरीनु परिक्षण अने विनीमाई करवामा वपराईज। समय गळानु पड़तर आप्तिक प्रक्रिया हाद धर्वामा समाविश्ट वास्तविक खर्च निश्षित कराईज। अने आथी ते उत्पादनना चलित खर्च नो समाविश्थाईज। त्यार पची नो मुद्धो जोएति के निर्गमननो पड़तर खर्च। तो निर्गमन खर्च ए खर्च प्रुथक करणनो आखरी तबक्को छे। आ निवेश औने सामगरी रकम खर्च नो सर्वाणाना आधार उपर गणत्री करी शकाई छे। निर्गमन खर्च खास प्रक्रिया माटे उप्योग मा लेवाता स्त्रोत नी उत्पादकता अने उत्पादन हद साथे पन सबंधर आवेशे। ते वड़ी प्रक्रियानी कामगीरी अने किम्मत पर निर्धारन माप्वामा मदद करेशे। खर्च प्रुथक करनी पाया गणत्री उन ने पन बेशुंहें तोहर्च प्रुथक करनी पाया गजक हवेशे। थे। वड़ी प्रक्रियानी करिशिक बत्रोत में लाई पहवामा मदद करेशे। कारिया मा पन पद्धती एटले के अभ्यास हेटन ना खास कारियों हाथ धर्वा उप्योग मा लेवाता श्रम समय ना चक्कस जथाओ मापवा प्राइतन करेच ते प्राथमिक रीते कारिया औने समय अभ्यास पर आधारित छे औने महिती संग्रहनी विवीत पद्धतियों नो उप्योग करेचे जह मा उदाहरन जो यह के कारियों रोजनीश्यों प्रवरुत्ती अथवा कारिया नमून ए तेना उदाहरन तरिखे लई शकाए बीजी पद्धति मा अंदाज अथवा मिश्रकटक पद्धति जह मा बीजी बाजो यह कारिया मापन अभ्यास नो पेटा ब जरूरी स्त्रोत निवेशना जत्थाओ पहला कातो अवलोक अंध्वारा अथवा कर्मचारियों साथे चर्चा द्वारा उडखाई छे अंदाज पद्धति खर्च प्रुथक्करन माटे वधारे चोक्साई पोन परिणामों आपे छे अने तेव पुस्तकालाई अने माहित प्रुथकेंद्रों मा सामान्य अरेते उप्योग मा लेवाई चे आम छेता लामबा गाडे अंदाज पद्धति मात्रों कार्यमा पंपद्धति नहीं पण अन्य खर्च पद्धतियों जेवीकें अंदाज पत्र रच्वा हिसाब कामगीरी मुल्यांकन वगेरे ध्वारा प पुरक बनावानी जरुँछे, जे थी संतोष्यन अकपरिणामों मेडवाये चे पुस्थकालाई और महितिकेंद्रों मा खर्च प्रत्थक करों पुस्थकालाई और महितिकेंद्रों आपड़े गवचर्चा करी ये प्रमाडे ये खर्च करती संस्था होचे जेमा वधारे आवक करता खर्चना स्त्रोत वधारे जोवा मड़े छे तो आपणा पुस्तकालायों मा ते खर्च केवी रिते करू एनु प्रुथकरन केवी रिते करू ते अंगे नी थोड़ी वात आपड़े करीशु जेमा पुस्तकालाय और महितिक एंद्रो नफ़ो करती आने बीन नफ़ो करती संस्थाहों एम बनने माटे अस्तित्वत धरावे चे अंगे अने सामाज हों सामाज एक भाग और ह awards आपड़े मा समाभेश करीये रिसल spreads आने मोटे भागे बीन नफो कई शकाए, काण के आपने एवी कोई बीजी आवको उत्पन्न नखी करी शकता, आपनी पास जे अंदाज पत्र होई छे, एने आधारे आपने पुस्तकाले प्रवृत्तियों अथ्वा पुस्तकालोयों चलावता होई छे. नफो करती संस्थाव सामान्यरीते तेमना ध्वारा पूरी पड़ाती सेवाओ माटे शुल्क बसुल करेजे. माहिती नी सतत्वत्ती बांगना काराणे बिन नफो करती संस्थाव पन तेमना उत्पादनोनू मुल्ले लेवा माटे मजबुर बनेचे. जेथी केटला कंशे करायेला खर्च वसुल करवा तेमना माटे शक्य बने. पुस्तकालाई सेवा अथवा प्रवृत्ती नो खर्च क्रंथालाई अने माहिती सेवाओ माटे मुल्ले जरूर यातो निशित्ता माटे आवशक्तत वो पैकी एक छे. उत्पादनो अने सेवाओ ना मुल्ले निर्धाराण उपरांत विवित पुस्तकालाई अने माहिती सेवाओ ना खर्च प्रुथक करड़ा फाइदा पन अपड़े चकास्वा जोई. एणा फाइदा जोईए तो पहलू एछे के प्रत्तेक सेवा अथवा कार्य माटे खर्च ना अंदाज मां मदद करेच. विजुंग खर्च माहितीयो कार्या नी कार्यक्षमताना मापन अने तेमादी उत्पन्न थता लाभु माटे उप्योग मां लईशकाएचे. तेमा त्रीची फाइदो जोईए तो ते पुस्तकालाई ना स्त्रोत ना इस्टतम उप्योग माटे नी खात रिया आपेचे. विले के महत्तम एनो उप्योग थाई शकेचे. चोथो एनो लाब छे ते कर्मचारियोंनी कारेक्षमतानों मुल्यांकन करवा मां मदद करेचे. त्यार बाद पांचमू उस्तकालाई प्रबंध को भावी कारियों निश्चित करवा नीड़े प्रक्रिया माटे तेमनों उप्योग करी शकेचे. छेटो फाइदो जोईये तो ते जरूडी निवेश साथे पग मिलावीने औने तेमाती उत्पन्न थाईल निर्गमन द्वारा पुस्तकालाई कारियों पर नियंत्र राखवा मामतत करेचे. युलेके नियंत्रित करेचे. पुस्तकालाई अने महिती पद्धतियों माटे खर्ज प्रुथक करण बे प्रकारों मा वर्गी कुरुत करी शकाईचे. हवे एने पन आपड़े वर्गी कुत स्वारी वर्गी कुत करवानों प्रायत्न करेशू के कई बे पद्धतियों द्वारा एने वर्गी कुत करेश चका तो पहलू स्थूल खर्च अने बीजा चे सुक्ष्म खर्च स्थूल खर्च मां पद्धतिनों वर्टमान खर्च भावी प्रवाहनों अंदाज करवाना हेतु थी निश्चित कराईशे। सुक्ष्म खर्च मां पद्धतिने एकमों मा विभाजित कराईशे अने प्रत्यक एकमनों खर्च निश्चित कराईशे। एकम खर्च पध्धती सेवाना विसिस्ट एकम खर्च ना प्रथक करणने सरण बनावेचे, कोई पन पुस्तकालाई पध्धती माटे तेनो निवेशनो नीचे बुजब एक सारांश तयार करिशकाई के कर्मचारियों अधिक्षक व्यावसाई को अर्ध व्यावसाई को बीन दफ्तरी कर्मचारियों बीजी सुविधाओ कार्यस्थर नू राचर चीलू सामग्रियों अने पुर्वठो लेखन सामग्री पुस्तकों एतो महत्पनी वस्तुच आपनाई तो पुस्तकों होए सामाईकों अमुद्रित माध्यमों स्त्रोतों सुची कार्ड, लॉपी, सीडियों, चौथु जोई है तो साधन कंप्यूटर्स, प्रिंटर्स, स्कैनर्स, सर्वर्स, जी बगेरेनों इमाँ समाविश्करी शखाए त्यार बाद जोई है तो अध्या निवेश माँ उर्जा आपनी लाइटनी फेसिलिटी वीजी वातानू कुलत, एरकंडिश्टन, कार्यसर्ण नी सफाय, तेनी जाडवनी, कर्मचारियों नी तालीम, ये पन खुब अगत्यनी बाबतेमा समाविश्करी शे, के कर्मचारियों ने समय गाले तालीम आपीने ने अपडेट करवा, जुदे जी तालीम पुग्रामों नो अपड़े श करा है, अब जेनो कुल खर्ज छे, एने पन आपड़े जुदा जुदा प्रकार मा एने विभाजीत करी शक्ये छे, एक तो प्रत्यक्ष खर्ज, प्रत्यक्ष अने परोक्ष खर्ज, आने कुल खर्ज, जेमा प्रत्यक्ष खर्ज, प्लस परोक्ष खर्ज, प्रत्यक्ष खर प्रत्यक्ष रिते सबंदित होता नथी, परन्तु कार्यों पार पाडवा माटे तेमनी जरूर रहली होई छे। ताकला तरीके लेखन सामगरी, कार्यस्थरनी सफाय औने तेनी जाडवनी ते पणेमा समाविस्ट करवामा आवती होई छे। पुस्तकालायने माहिती केंद्राना खर्ज रुथकरन प्रक्रिया नीचे निरीते पार पाड़ी शकाय छे। रुथकरन प्रक्रियाना जुदा-जुदा पगत्यानी आपड़े थोड़ी चर्जा करीशू। पगत्यु एक मापन करवा माटे उत्पादन अथवा सेवा नो एककम नक्की करो। दाखला तरीके ग्रंथ परिभ्रमण सेवा संधव सेवा वगेर आवे। तेनु बीजु स्टैप जोई है कि बगत्यु बे उस्तकालाई कारियाना प्रत्यक खर्च माटे केंद्र नक्की करवा। खर्च केंद्रों वड़ी पाछा विभजित करीशकाय। प्रत्यक्स कार्यक्रम केंद्रों जेवा के संधव सेवा परिग्रमण सेवा वगेरे अथवा प्राप्ति वईवट वगेरे जेवा आधार सेवा केंद्रों तेमा समाविश्चे। एनुत्रीजु स्टेप जोई है तो प्रत्य खर्च केंद्र अने तेनी प्रभृत्यों माटे खर्च नी माहिती एकत्रित करवे। चोथु स्टेप छे कार्यक्रम खर्च केंद्रोंने सेवा खर्चाओनी योग्य फाडामुणी करवी जोई। पांचमा पगत्यामा मापनना तेना योग्य एकम वडे खर्च केंद्र ना कुल खर्च ने विभाजित करीने एकम खर्च नक्की करो। तेमा दाखला दरी खे अपड़े ग्रंत आपले विभाग नो खर्च छे बिजुवेने समाविस्ट करी शकाए छे। कुल खर्च अभिगम माटे खर्च प्रुथक करण ना पगत्या जे सुच्वे छे ते आ मुझब छे। पहलू छे खर्च केंद्रोंने ओडखवा अने तेमने वधुमा वधु पेटा खर्च केंद्रों माँ विभाजित करी खात्री करो। के ग्रन्थालाई करता प्रतेक शक्य कारिय सर्भर करी शकाए छे। तेमा बीजो मुद्धों छे के प्रतेक कर्मचारी द्वारा बनाएला प्रव्रुत्तियों अथवा कारियों यादी रचुई। अने तेमनी फरजो बजावा माटे तेमना ध्वारा लेवाईला कूल समयनी यादीनी रचना करी। त्रीजायना पगेतियामा आवशे प्रतेक कर्मचारी ना निर्गमननु वणन करता एकम मापोने पसंद करवा। त्यार बाद आवशे चोथु दैनीक धोरणे कारिय बनावा खर्चायल समय औने निर्गमननु कूल एकम मोनी नोंद करवी। पांच मोयनों पगत्यु जोईए तो दरेक महिने समय डेटा औने निर्गमन डेटानु सारांश करो। त्यार बाद वर्षना अंते प्रत्यक कर्मचारी माटे कूल समय डेटानों सारांश करो। अने तेने कर्मचारी द्वरा मेडवाहिल पगार अने अन्यलाबो साथे गुणों एनी घणना एरीते करवा मावेचे। त्यार बाद ने पगति जोईये तो वर्षना अंते कारिया प्रवरुत्ती अने खर्च केंद्र द्वरा तमाम कर्वचारियों माटे डेटा संचालित करो। आठमूँछे प्रत्यक कारिया प्रवरुत्ती अने खर्च केंद्र ने बीन कर्मचारी खर्च फाडवा। नवमु छे कारेक्रम खर्च, केंद्रोने संचालन खर्च, अने सहायक सेवा खर्च, ए बनने परोक्ष खर्च फाडवा दस्म मुद्धो छेमा मापन ना प्रत्यक एकम माटे योग्य सरेराश खर्च निश्चित करो ताखला धरीके पुस्तको सुची पत्रो बनायल संदर्व शोध पगेर बेजी बाजुए खर्च शोध हभीकम अंदाज पत्र नी विगतो नाणाकिय डेटाना वेवहारो ना उन्धान पुर्वक्ष पुर्थक करन अने कर्मचारियों नी मुलाकात नो उप्योग कर चे विर्गो ना मत मुझब आ अभीकम ना पगतिया थोड़ा जूधा बताविला चे जे आप्रमाणे चे जेमा पहलू अवशे खर्च केंद्र नी ओड़क विजू खर्च केंद्रों साथे सबंधित प्रवरुत्तियों अने कारियों नक्की करवा त्री जू खर्च केंद्र प्रवरुत्ति अथवा कारियाने योग्य एकम खर्च साथे मापनी पसंदी ચોથુ છે નીચે ના પગત્યા મારફતે એકમ ખર્ચના ડેટા અકતરીતિત કરવા ग्रन्थालाई कर्मचारियो द्वारा व्यतित थायल ले पसार करेल समय ना संदर्पमा कल्लाक दीट खर्च नक्की करवा कार्य बजावा माटे कर्मचारियो द्वारा व्यतित वास्तविक समय जहनी गर्ना करवा मावेचे विविद कार्यों बजावा जरुडी प्रत्यक्ष पुर्वठा सामगरी तेनो समावेशे, प्रवासुविदा वगेरे जवा अन्य प्रत्यक्ष खर्चा पन तेमा समावीशे, कूल प्रत्यक्ष प्रवृत्ती नो खर्च नक्की करवो, उप्योगीता वगेरे जवा प्रत्यक्ष प्रवृत्ती खर्च ने तेमनी पुर्वणी जवा परोक्ष संजालन करता खर्च नक्की करो। नक्की करी शका है पांच मां बुद्धा मां डेटा नुँ प्रुथक करा डेटा प्रुथक करण मां पुस्तकालाई संचाल अन्ना खर्च मां सवथी वधरे मुश्केल काम ए खर्च नो श्रम नो खर्च छे कारिया अने समय अभ्यास मार्फते एकम खर्च नी गणत्री खर्च प्रुथक करण ने सुवधा पूरी पाड़े छे आरिते कारिया अने समय अभ्यास पद्धतियोंने उस्तकालाई अने माहिती पद्धती माटे खर्च प्रुथक करण माटे उप्योग मा लेवाती होवी ज जे बड़ी असरकारक्ताना मापनपद्धतीना लाप अने उप्योगीताने शक्तिमान बनावेचे। उपसहुआर करता ए नोधिये छे के खर्च प्रुथक करण डेटाओ आपेचे। पण ते सेवानी गुणवत्ता कर्मचारियों अथवा संगठननु मुल्यांकन करतू नते। ते खर्च माहिती ब्यक्त करेचे। पण ते खर्च खुब वधारेचे के खुब ओछोचे। एम कई शक्ता नकी। जारे कोई असरखारक विचारवंत प्रबंधक द्वारा उपयोग मा लेवाए ते खर्च प्रुथक करण नी उपयोगी साधन होई शके। आम खर्च प्रुथक करण ए आपणी पुस्तकालाई प्रवरुती अथ पुस्तकालाई संजालन माटे खुब जरूरी छे। तेनिक एटलिक मर्यादा हो साथे आपणे ए प्रुथक करण ने समाविष्ट करिये छे आपणी प्रक्रियावंमा। अने सामाने रिते जोई है कि कोईपण श्रम अत्वा कारिया अने मोटे भागे आपणे पुस्तकालाई माँ तो सेवाओनी बधारे महत वाचे। तो जेपन कर्मचारी नू कारिया छे एने सेवाओमा परिवर्पत करवामा आवे छे। आव जे आखो अपड़ो टोपिक छे हमेश आपड़ा कॉमर्स साथे संकड़ाईलो छे के जेमा आवकने खर्चुनू विभरण करवानू होई छे आने आपड़ा अंदाज पत्र ने तेमा समग्रवर्षत दर्म्यान गोठवामा आपतु होई छे। विद्ध्यार्थिमित्रो आमारा टोपिक मां खर्च प्रुथक करणनी जे बाबतो छे के जी आपड़ा अभ्यास्क्रमने आधारीच छे तो एने तमा इस साथे चर्चा करवानों में प्रहत्ना करूँ छे अने तेने वधु आन्चन अने समझ द्वारा आपने वधु केडविये तेवो मारो आपनी साथे एक सहयोग छे आ टोपिक हों आई पोण करूँ छु आने तमारो खुब-खुब आभार मांशु थेंक्यू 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 विद्ध्या यह पर्या मंतपहा झाल